हेलो एवरीबॉडी, चलिए हम इस वीडियो में क्लास नाइन्थ का Exercise 2.1 के सभी क्वेश्चन के सॉल्यूशन देखते हैं। स्टार्ट करते हैं हम पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, विच ऑफ द following, इनमें से कौन सा एक्सप्रेशन आर पॉलिनोमियल, कौन सा एक्सप्रेशन इसमें पॉलिनोमियल है वन वेरिएबल में और कौन सा एक्सप्रेशन पॉलिनोमियल नहीं है। देखिए इसके लिए क्या चेक करना पड़ेगा। देखिए सबसे पहले मैं वेरिएबल और कांस्टेंट के बारे में बता दूं थोड़ा सा। अगर मान ली मान लीजिए थ्री एक्स प्लस फोर है तो जो नंबर होते हैं थ्री और फोर जो है ना ये कांस्टेंट है और x जो है, जो अल्फ़ाबेट होते हैं वो वेरिएबल होता है। इसमें बोला है कि वन वेरिएबल में कौन सा है। वन वेरिएबल मतलब अगर x हो तो x ही होना चाहिए, y हो तो y ही होना चाहिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि जो क्वेश्चन है four x square minus three x plus seven, इस, इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ भी x है और यहाँ भी x है। इसका मतलब जो ये एक्सप्रेशन है ये पॉलिनोमियल है in one variable. One variable कैसे है? क्योंकि दोनों जगह x ही है। तो इसका मतलब ये जो है आ, पूछ रहा है क्वेश्चन ना कि है कि नहीं है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा yes, it is a polynomial in one variable. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये y square plus root over two. यहाँ भी देखिए जो ये वेरिएबल है y square plus root over two, तो y जो है ये भी सिंगल है। देखिए यहाँ पे y भी और कहीं दूसरे वेरिएबल नहीं है, x z नहीं है, तो इसका मतलब ये भी वन वेरिएबल है। और देखिए और कंडीशन क्या होनी चाहिए, एक तो एक ही अल्फ़ाबेट होना चाहिए वन वेरिएबल के लिए, और दूसरा जो वेरिएबल है वो कभी भी रूट ओवर में नहीं होना चाहिए। वेरिएबल का पावर जो है कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए, वेरिएबल का पावर जो है कभी माइनस में नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो ये वन वेरिएबल में नहीं होंगे, ये वन वेरिएबल में नहीं होगा। लेकिन ऐसी केस इसमें नहीं दिख रही है, क्यों? क्योंकि हमें जो इसका पावर है वो होल नंबर में दिख रहा है, फ्रैक्शन में नहीं दिख रहा है, और एक ही तरह के अल्फ़ाबेट इसमें है, तो इसलिए इसका भी आंसर यस हो जाएगा कि हाँ ये भी वन वेरिएबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं इसमें। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे three root over t plus t root two, मैं अभी बताया ना आपका three root over t plus t जो है रूट ओवर टू। यहाँ पे देखिए t जो है यहाँ पे आ गया ना, देखिए t जो है रूट ओवर में आ गया ना, जब रूट को हटाएंगे थ्री रूट को हटाएंगे तो वन अपान टू। कभी भी कभी भी वेरिएबल जो है, वेरिएबल जो है, कभी भी वेरिएबल का जो पावर है वो फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। कभी भी वेरिएबल का पावर फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए, इसलिए इसका आंसर नो हो जाएगा कि हाँ ये एक वेरिएबल नहीं है। पूछ रहे हैं कि यस या नो, तो ये वाला जो थर्ड क्वेश्चन है ये वेरिएबल नहीं है, क्योंकि जो इसमें आ, ये वन वेरिएबल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए t का पावर जो है फ्रैक्शन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे y plus two upon y है एक्सप्रेशन, इसको हम लिख सकते हैं y plus two और जो y ऊपर जाएगा तो y की पावर माइनस वन आ जाता है। मैंने आपको बताया ना कभी भी वेरिएबल के पावर फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए, जैसे वन अपान टू हो गया। कभी भी y जो है ये root over cube root over नहीं होना चाहिए, y जो है कभी भी नेगेटिव में नहीं होना चाहिए इसका पावर। इसका मतलब ये भी जो है ये वन वेरिएबल में, ये एक्सप्रेशन जो है पॉलिनोमियल का ये वन वेरिएबल में नहीं है। इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, इसका भी आंसर नो हो जाएगा कि ये वन वेरिएबल में पॉलिनोमियल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे नेक्स्ट है x की पावर टेन, x की पावर टेन प्लस y की पावर थ्री प्लस t की पावर फिफ्टी। देखिए इसमें सभी के पावर तो होल नंबर में है, फ्रैक्शन में नहीं है, लेकिन यहाँ पे देखिए यहाँ पे x है, यहाँ पे y है, यहाँ पे z है। कंडीशन क्या होनी चाहिए, हर जगह वन वेरिएबल के लिए हर जगह या तो x x x हो, या तो y y y हो, या तो t t t हो। तो इसलिए ये भी जो है वन वेरिएबल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए अलग अलग तीन वेरिएबल इसमें है। चलिए देखते हैं, रिवाइज करते हैं स्टार्टिंग से। देखिए फर्स्ट में ये वन वेरिएबल है, सेकंड देखिए ये वन वेरिएबल है, थर्ड देखिए इसका आंसर नो, फर्स्ट सेकंड है, थर्ड जो है नो है। फोर्थ देखिए, फोर्थ जो है ये भी आ, इसका पावर माइनस वन में जा रहा है तो ये भी नो है, और फोर्थ जो है ये भी नो है, आ, फिफ्थ जो है वो भी नो है, क्योंकि इसमें अलग अलग तीन वेरिएबल हैं। चलिए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए सेकंड क्वेश्चन है write the coefficient of x square. X square का आपको इसमें कोएफिशिएंट लिखना है। कोएफिशिएंट देखिए कैसे निकालते हैं, यहाँ पे एक्सप्रेशन क्या है, इक्वेशन क्या है, टू प्लस, ये क्या है, two plus x square plus x, हमको लिखना है कि x स्क्वायर में किससे मल्टीप्लाई है। अगर किसी भी नंबर में अगर न्यूमेरिकल नहीं दिया रहता है तो वहाँ पे हम वन सपोज कर लेते हैं। तो x स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, वन है। x स्क्वायर का में किससे मल्टीप्लाई है, किस नंबर से मल्टीप्लाई है, कांस्टेंट से मल्टीप्लाई है, तो उसमें वन से मल्टीप्लाई है, तो इसका कोफिशिएंट वन हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। सेकेंड देखिए, ये जो एक्सप्रेशन है two minus x square plus x cube, इसमें भी पूछ रहा है कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है। देखिए माइनस एक्स स्क्वायर है ना, इसका मतलब एक्स स्क्वायर में किससे मल्टीप्लाई है, एक्स स्क्वायर में जो है माइनस वन से मल्टीप्लाई है। यहाँ पे दिख रहा है ना, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो है माइनस वन है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे नेक्स्ट एक्सप्रेशन है पाई अपान टू, ये x square plus x, coefficient निकालना एक्स स्क्वायर का ना, एक्स स्क्वायर में किससे मल्टीप्लाई है, तो यहाँ एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो है एक्स स्क्वायर में पाई अपान टू से मल्टीप्लाई है, इसका मतलब इसका कोफिशिएंट पाई बाई टू, यही जो है इसका आंसर हो जाएगा। पाई बाई पाई बाई टू ही इसका कोफिशिएंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे देखिए root over root two x minus one में पूछ रहा है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, इसमें एक्स है, एक्स स्क्वायर नहीं है, तो देखिए हम एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर ऐसे लिख लिए, और किसी भी नंबर में अगर एक्स स्क्वायर इंटू जीरो कर दीजिए, किसी भी नंबर में अगर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसके वैल्यू में चेंज नहीं आएगा, ऐसे लिख सकते हैं ना, root two x minus one, और ये जीरो इंटू एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई भी वैल्यू में चेंज नहीं आएगा क्योंकि अगर किसी भी नंबर में जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आएगी। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो एक्स स्क्वायर में कौन किस नंबर से मल्टीप्लाई है, तो एक्स स्क्वायर में जीरो से मल्टीप्लाई है, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई करने पे वैल्यू जीरो आ जाएगी, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर दिया नहीं है तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो हो जाएगा। यही आंसर है कि इसका कोफिशिएंट जीरो होगा एक्स स्क्वायर का। देखते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड है give one example each of binomial of degree 35 and monomial of degree 31। देखिए मोनोमियल और बाइनोमियल किसे बोलते हैं, एक बाइनोमियल का देना है, बाइनोमियल का एक एग्जाम्पल देना है, और एक मोनोमियल। मोनोमियल मतलब, मोनोमियल मतलब एक टर्म जिसमें हो और बाइनोमियल मतलब जिसमें दो टर्म हो। तो देखिए अगर मैं दे दूं थ्री x के पावर, पावर क्या देना है बाइनोमियल में, थर्टी फाइव। आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं, three x plus three x के power thirty five plus twenty five लिख सकते हैं, कुछ भी। ये एक दे दिया आप और लिख सकते हैं फोर वाई के power thirty five power compulsory है क्योंकि दिया हुआ है थर्टी फाइव डिग्री में लिखना है, प्लस ये सिक्स लिख सकते हैं, कोई भी लिख सक-, लिख सकते हैं एटसेट्रा। बहुत सारे इन्फानाइट बनेंगे इसमें, कोई भी एक इसमें लिख सकते हैं, बस पावर क्या होना चाहिए, पावर उसमें थर्टी फाइव होना चाहिए। सेकेंड देखिए मोनोमियल मतलब एक टर्म में देना है, मतलब आप दे दीजिए y के पावर हंड्रेड दे दीजिए, इसमें डिग्री हंड्रेड देना है, y के पावर हंड्रेड दे सकते हैं, या फिर आप लिख सकते हैं फाइव एक्स की पावर हंड्रेड हो गया, या फिर आप लिख सकते हैं यहाँ पे थ्री एक्स के पावर हंड्रेड हो गया, या फिर आप लिख सकते हैं वन हंड्रेड टू एक्स के पावर हंड्रेड। आप इसमें कोई भी एग्जाम्पल दे सकते हैं अपने हिसाब से, इसकी आंसर जो है इन्फानाइट आएगी, बहुत सारे इसके आंसर आएंगे। चलिए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे write the degree of the following polynomial. जो ये क्वेश्चन है, एक्सप्रेशन है ना, five x cube plus four x square plus seven x, इसमें इस पॉलिनोमियल का डिग्री लिखना है। डिग्री मतलब डिग्री कैसे लिखेंगे, मैक्सिमम पावर हम देखते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा वेरिएबल का पावर क्या है, एक्स क्यूब है, यहाँ पे एक्स क्यूब है ना, तो इसकी डिग्री जो है, इसकी डिग्री जो है थ्री हो जाएगी। हम देखते हैं एक्सप्रेशन में सबसे बड़ा कौन है, सबसे बड़ा यहाँ पे एक्स क्यूब है, यहाँ पे एक्स क्यूब दिख रहा है ना, ये तो छोटा है टू, यहाँ पे वन है, तो इसकी डिग्री थ्री हो जाएगी, क्योंकि मैक्सिमम हम इसमें देखते हैं सबसे ज़्यादा किसके पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए फोर माइनस वाई स्क्वायर, यहाँ पे डिग्री पूछ रहा है, डिग्री क्या है इसकी, तो डिग्री यहाँ पे देखिए मैक्सिमम क्या है वेरिएबल पे डिग्री, तो इस पे वेरिएबल पे डिग्री यहाँ पे टू है, तो इसका आंसर टू हो जाएगा, क्योंकि जो वेरिएबल है उसकी डिग्री क्या है टू है, उसकी पावर क्या है टू है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे five t, five t, five t और माइनस रूट ओवर सेवन है। वेरिएबल देखिए यहाँ वेरिएबल है, वेरिएबल के पावर क्या है, कुछ भी नहीं दिख रहा है, तो पावर वन हो जाता है। तो यहाँ टी के पावर क्या है, टी के पावर यहाँ पे वन है, वन ही इसकी डिग्री हो जाएगी, तो इसकी डिग्री जो है, इसकी डिग्री जो है वन हो जाएगी, क्योंकि इसका पावर क्या है, टी की पावर क्या है, कुछ नहीं है, तो वन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री, थ्री को देखो किसी भी नंबर जो अगर थ्री दिया हुआ है, किसी भी नंबर के पावर, किसी भी नंबर है थ्री, थ्री को हम लिख सकते हैं थ्री है ना, थ्री को हम लिख सकते हैं three into one, three into one किसी भी नंबर में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम नंबर आएगा। फिर थ्री इंटू वन, और वन को हम लिख सकते हैं वन के पावर, वन को हम लोग लिख सकते हैं वन नहीं, यहाँ पे वेरिएबल पूछ रहा है ना, वेरिएबल के पावर दिखाते हैं, वन को हम लिख सकते हैं x की पावर जीरो। देखिए सिंपल सी चीज़ है, थ्री है, थ्री को क्या लिखेंगे, थ्री के पावर हम लिख थ्री को लिख सकते हैं थ्री इंटू वन, क्योंकि किसी भी नंबर में अगर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही नंबर आएगा। और वन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन को हम लिख सकते हैं x to the power zero. किसी भी नंबर के पावर जीरो की वैल्यू क्या आती है, वन, तो वन के जगह पर हम x की पावर जीरो, और यहाँ वेरिएबल की पावर क्या है, यहाँ देखिए x की पावर क्या है, यहाँ x की पावर जीरो है। तो इस एक्सप्रेशन में किसी भी कांस्टेंट का अगर पावर पूछे तो हम उसका आंसर जीरो होता है, क्योंकि किसी भी कांस्टेंट में वन से मल्टीप्लाई होता है और किसी भी वेरिएबल का पावर जीरो की वैल्यू वन होती है, तो इसका आंसर जीरो आ जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। देखिए इस क्वेश्चन में देना है, क्वेश्चन क्या है, जो पॉलिनोमियल दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, इसमें बताना है कि ये पॉलिनोमियल लीनियर है कि क्वाड्रेटिक है कि क्यूबिक है। हम कैसे जानेंगे, देखिए लीनियर मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ पे। देखिए लीनियर कब होता है, लीनियर होता है जब जो है मैक्सिमम पावर मैक्सिमम डिग्री वन हो तो लीनियर होती है। क्वाड्रेटिक कब होता है, क्वाड्रेट क्वाड्रेटिक कब होता है, जब मैक्सिमम पावर जो है टू हो। और क्यूबिक कब होता है, जब मैक्सिमम पावर क्या हो, थ्री हो। यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर प्लस एक्स है, एक्स की मैक्सिमम पावर क्या है, टू है, टू है तो टू के केस में क्या होता है, क्वाड्रेटिक होता है। क्वाड्रेटिक क्यों होगा, क्योंकि इसकी डिग्री क्या है, इसकी डिग्री टू है, जब टू है तो ये क्वाड्रेटिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, यहाँ पे x माइनस एक्स क्यूब है, x माइनस एक्स क्यूब है ना, तो देखिए x माइनस एक्स क्यूब का क्या होगा, यहाँ पे मैक्सिमम पावर देखिए क्या है, एक्स क्यूब दिख रहा है ना, एक्स क्यूब सबसे बड़ा दिख रहा है, तो यहाँ पे डिग्री क्या है, एक्स क्यूब की डिग्री क्या है, डिग्री थ्री है। जब डिग्री थ्री है तो थ्री को हम किससे डिनोट करते हैं, क्यूबिक पॉलिनोमियल से हम डिनोट करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्यूबिक पॉलिनोमियल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है फोर, ये थर्ड क्वेश्चन है y plus y square plus four. देखिए इसमें वेरिएबल में सबसे ज़्यादा पावर किसका है, y स्क्वायर का। यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन हो गया पावर। तो देखिए यहाँ पे डिग्री क्या है मैक्सिमम, यहाँ पे अगर मैं डिग्री लिखूं तो मैक्सिमम डिग्री जो है वो दो है, टू है। और जब टू होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे क्वाड्रेटिक, उसको हम बोलेंगे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम पावर यहाँ पे टू है, तो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे वन प्लस एक्स है, यहाँ x की पावर अगर कुछ नहीं दिया हो तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, x की पावर वन, मतलब यहाँ पे मैक्सिमम डिग्री क्या है, देखिए यहाँ जो वेरिएबल दिया हुआ है उसकी मैक्सिमम डिग्री वन है, और जब वन होता है तो वहाँ पे क्या हो जाता है, लीनियर पॉलिनोमियल हो जाएगा। तो इसकी आंसर जो है लीनियर पॉलिनोमियल हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है ये फिफ्थ, देखिए थ्री टी है, यहाँ पे थ्री टी है ना, तो थ्री टी को क्या लिख सकते हैं, थ्री टी की पावर लिख सकते हैं वन। यहाँ वेरिएबल जो है इसके पावर क्या है, वन है, टी के पावर वन का मतलब टी ही हो गया। तो यहाँ पे डिग्री क्या है मैक्सिमम, यहाँ पे जो डिग्री दी हुई है वो डिग्री मैक्सिमम यहाँ पे वन है, और जब वन होगा तो इसमें से कौन सा होगा, लीनियर होगा कि क्वाड्रेटिक होगा कि क्यूबिक होगा, तो लीनियर पॉलिनोमियल, लीनियर पॉलिनोमियल इसका आंसर होगा। फिर देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सिक्स है यहाँ पे कि आर क्यूब, जो आर क्यूब है, आर क्यूब सॉरी, यहाँ पे जो आर स्क्वायर है ये क्या है, देखिए मैक्सिमम पावर यहाँ पे क्या है, मैक्सिमम डिग्री इसकी क्या है, तो इसकी डिग्री जो है टू है। जब टू डिग्री है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू के केस में क्वाड्रेटिक होता है। क्या होता है, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो जाएगा। आप इसको बता सकते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पे आर के पावर टू है, जब डिग्री टू हो तो क्वाड्रेटिक होता है, वन के केस में लीनियर होता है और थ्री के केस में क्यूबिक होता है। यहाँ पे देखिए x के पावर क्या है, थ्री है, मतलब यहाँ पे डिग्री क्या है, यहाँ पे जो डिग्री है x की ये थ्री है, और थ्री के केस में अभी मैंने बताया जब थ्री हो तो उसे क्यूबिक पॉलिनोमियल बोलेंगे, क्यूबिक पॉलिनोमियल बोलेंगे। नेक्स्ट देखिए, ये था इस वीडियो का लास्ट, इस Exercise 2.1 का लास्ट क्वेश्चन। अब मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट एक्सरसाइज, एक्सरसाइज, Exercise 2.2 के सभी क्वेश्चन लेके आपके, आपसे मिलेंगे। तब।